Hello दोस्तों, you all are watching K S U entertainment. Gondia ज़िले की पांगड़ी की सुंदर पहाड़ियों में आप लोगों का स्वागत है। हम सब लोग चल रहे हैं माता गढ़ गढ़ माता के दर्शन करने हेतु और साथ में प्रकृति का आनंद लेंगे, निसर्ग का आनंद लेंगे। पांगड़ी की जो पहाड़ियाँ हैं, बड़ी बड़ी पहाड़ियाँ हैं, ऊंची ऊंची पहाड़ियाँ, सर्वत्र सुंदरता बिखेरे हुए, सर्वत्र हरा भरा नदी नाले, पेड़, तालाब, जंगल और जंगली जानवर का समावेश है यहाँ पर। देखिए, ऐसा लगता है कुछ लोग उधर पानी में खड़े हुए हैं, थोड़ी सुरक्षा बरतते हुए हमें शूटिंग करनी है। बहुत ही सुंदर एरिया है। ये पांगड़ी के क्षेत्र में आता है, ये गोंदिया ज़िले पे आता है। ये घना वन है, प्राकृतिक संपाओं सम, सम, संपदाओं से ओतप्रोत। यहाँ की सुंदरता को निहारते हुए चलेंगे, नज़र ही नहीं हटती। यहाँ गढ़ माता जी का मंदिर है और साथ में किसी सदगुरु देव का आश्रम भी है। ये पांगड़ी हिल्स के आप दर्शन कर रहे हैं। ये माँ गढ़ माता जी का प्रवेश द्वार है। ऊपर पहाड़ के ऊपर माँ स्थित है, लेकिन ऊपर पहाड़ के ऊपर जाने की मुझे हिम्मत महसूस नहीं हो रही है क्योंकि मैं अकेला हूँ। अभी कोई लोग मुझे दिखाई नहीं दे रहे हैं क्योंकि ये प्योर जंगल है। अकेले मैं रिस्क ले नहीं सकता, इसलिए मैं बाहर से ही दर्शन करने की कोशिश करूँगा। जो सामने में छोटे छोटे मंदिर है, थोड़ा अंदर जाकर वहाँ ही दर्शन करूँगा, ऊपर नहीं चढ़ूँगा अकेले होने की वजह से, वरना मैं ऊपर भी चढ़ा होता। तो याद रखिए, कभी भी इस तरह से आप आते हैं पहाड़ों में, जंगलों में, तो ग्रुप में आना पड़ता है और मेले में, यात्राओं में आना पड़ता है। ऐसे अकेले नहीं आते और रिस्क नहीं लेते। देखिए, यहाँ भी छोटे छोटे मंदिर वगैरह हैं। आप देखते हैं यहाँ पर कौन से देवी देवताओं के मंदिर, भगवान शिवलिंग दिख रहे हैं, साथ में नंदी जी भी दिख रहे हैं, उनका त्रिशूल दिख रहा है, एकदम सुंदर लग रहा है। बोलो हनुमान जी की जय। और देवी देवताओं की प्रतिमाएं दिख रही है। जय माता रानी, माँ दुर्गा जी दिखाई दे रहे हैं। बोलो गढ़ माता वाली रानी की जय, जय माता जी की। <clears throat> आगे बढ़ते हुए हम इन पांगड़ी की खूबसूरत पहाड़ियों का आनंद लेते हुए, दर्शन करते हुए, मुआयना करते हुए, देखिए जंगल के भीतर कितना सुंदर एरिया है। ऐसा लग रहा है कि हम कोई स्वर्ग में तो नहीं पहुंच गए। ये किसी संत महात्मा का आश्रम है जो कि जंगल के बीचों बीच में है।
जो इस आश्रम का रख रखाव करते हैं। बगल में उसका रेसिडेंस है। कुछ लोग अपने मवेशियों को लेकर जा रहे हैं। देखिए कोई संत महात्मा के दर्शन हो रहे हैं, प्रणाम कर लीजिए इन्हें। चारों तरफ पहाड़ है, जंगल है, संतों की प्रतिमाएं लगी है। विठ्ठल विठ्ठल रुक्मणी भगवान जी की लगी हुई है, तुकाराम जी, नामदेव जी, इन सब की लगी हुई है प्रतिमाएं। देखिए कितना मनोरम दृश्य दिखाई देता है। ये सब पुराने ज़माने से बने हुए हैं। मैं पहाड़ के ऊपर चढ़ा हुआ हूँ, बहुत ऊंचाई पे, और यहाँ लाइट नहीं है। ये शिव जी का मंदिर है, बहुत ऊंचा है शिव जी का मंदिर। देखिए बहुत बड़ा त्रिशूल का जो ज़मीन से लगा है वो पूरा ऊपर तक लगा हुआ है। Extraordinary. Thank you very much for watching this wonderful mythological video. Like करें और ज़्यादा संख्या में सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें। Thank you very much.